हर हर महादेव। तो कैसे हैं आप लोग? Welcome back to the A two mom on duty. मैं हूँ सोनल और मैं अच्छी हूँ, आप कैसे हैं ये बताइए। तो आज का ब्लॉग बहुत ही स्पेशल है, महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य में है। तो ये मेरे घर के पास का टेंपल है, जहाँ बहुत पुराना मंदिर है, या ये पेड़ भी बहुत पुराना है, पीपल का पेड़ है ये, और बहुत ही पुराना पेड़ है, बहुत पुराना मंदिर है ये। आप लोग भी प्रणाम कीजिए। तो यहाँ पे, यहाँ का छोटा सा मैंने वीडियो बनाया था इसी मंदिर का। तो ये देखिए, ये पेड़ है और यहाँ हम लोग शिवरात्रि की पूजा करने के लिए गए थे। नीना है, मम्मी है, वहाँ ओमी खड़ा है। उस तरफ से शिव मंदिर है। इस मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। अंदर में जो आपने स्टार्टिंग में देखा वो गहबर था, जिन लोगों को पता होगा वो लोग जानते होंगे, बिहार यूपी के जो लोग होंगे वो माता जी के छोटे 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 पिंड रहते हैं जिनकी पूजा होती है। और ये बहुत ही खूबसूरत सजाया हुआ था। मैंने भी, मैं जब से यहाँ रहती थी तब से मैंने देखा नहीं था कि इतना ज़्यादा खूबसूरत सजाया जाता है, क्योंकि अब जाके यहाँ पे इतना खूबसूरत और बहुत ही सुंदर, इतना सुंदर था कि मुझे वीडियो बनाना पड़ गया। इतना अच्छा लग रहा था देख के शिव जी का मंदिर बहुत ही। और यहाँ पे ये पंडित जी हैं जो कि सर में आ, मतलब अपने गर्दन में जो गमछा लपेटे हुए हैं, और इस तरह का माहौल लग रहा था जैसे मेला में आ गई हूँ मैं। बहुत ही सुंदर लग रहा था, मन एकदम हल्का हो जाता है जब ये सारी चीज़ें देखते हैं, सुनते हैं, इस ऐसी जगहों पे जाते हैं तो। और मुझे तो बहुत लंबा टाइम हो गया था इस सब टाइप का चीज़ें देखने को मिली मुझे। मैं बहुत खुश हुई यहाँ पे आके। और इस बार तो मैं घर आके बहुत ही इंजॉय कर रही हूँ। साथ साथ मेरा <laughs> चल रहा है वो भी चल रहा है, ब्लॉगिंग का भी चैनल है तो ब्लॉगिंग भी कर रही हूँ। छोटे छोटे ही क्लिप्स बनाती हूँ, ज़्यादा नहीं बना पाती हूँ। और ये शिव जी का बाहर से भी इतना खूबसूरत सजा हुआ था, आप लोग देख ही सकते हैं बाहर से किस तरह का सजाया हुआ है, बहुत ही सुंदर सजा हुआ था। और घर आई उसके बाद जाके मम्मी को महादेव पूजाना था, महादेव जी का पूजा कराना था। ये भी मम्मी मेरे लिए कराती है, जब से तबीयत ख़राब हुई थी तब से स्टार्ट करा रखी है। एवरी मंथ होता है, जिन लोगों को पता होगा वो लोग जानते होंगे। तो वही महादेव जी का पूजा कराया था। ये शिवलिंग है जो कि उस मंदिर का है। बहुत भीड़ थी इसलिए मैं अंदर नहीं गई थी। तो देखिए आप लोग, ये जो फ्लावर्स आप लोग देख रहे हैं ये <laughs> सीमा के घर के हैं, यानी सीमा दी के घर के फ्लावर्स हैं। मैंने उसे कुछ फ़ोटोज़ मांगे थे फ्लावर्स के, तो उसने भेज दिए थे। तो चलिए, तो आज का ये छोटा सा प्यारा सा महाशिवरात्रि स्पेशल ब्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। मिलती हूँ फिर मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हर हर महादेव। और अपना भी ख्याल रखिए, अपने चाहने वाले का ख्याल रखिए, सबके साथ खुश रहिए, हंसते रहिए, बोलते रहिए और मुझ पे भी अपनी कृपा आप लोग भी बरसाते रहिए। चलिए तो फिर रखती हूँ, बाय, टेक केयर, हर हर महादेव।